भारतीय इतिहास में बहुत सी फिल्में बनी हैं, लेकिन जब The Kashmir files film का जिक्र होगा तो इसकी चर्चा अलग से की जाएगी। ऐसा क्यों, इसके अनेकों कारण हैं और उन्हीं कारणों पर हम आज चर्चा करेंगे। इसमें कोई संदेह नहीं है कि तकनीकी तौर पर तो फिल्म अच्छी बनी है, लेकिन इस सब्जेक्ट पर फिल्म बनाना और उसे रिलीज करवा लेना किसी युद्ध जीतने जैसा ही है। तीस साल का दर्द छुपा है इसमें, वो दर्द जिसे पहले बीस पच्चीस साल तक तो किसी ने याद ही नहीं किया, किसी ने चर्चा ही नहीं की इस पर, और जब चर्चा होनी शुरू हुई तो कोई उस सच को सामने लाने की हिम्मत नहीं कर पाया। यह जरूर था कि कुछ फिल्म मेकर्स ने इस सच की आड़ में पैसा कमाने का प्रयास जरूर किया, जिनमें से एक थे विधु विनोद चोपड़ा, जिन्होंने कश्मीरी पंडितों के दर्द को दिखाने के नाम पर एक घटिया सी लव स्टोरी दिखाकर प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा था, से सॉरी एंड मूव ऑन। और यह बात इतनी निर्लज्जता के साथ कही गई थी कि विधु विनोद चोपड़ा को खुद शर्म आनी चाहिए, जो खुद को भी उन्हीं सताए लोगों में से एक बताते हैं। विधु विनोद की बोली ये बात तब इतनी शर्मनाक नहीं लगी थी जितनी शर्मनाक ये अब The Kashmir files देखने के बाद लग रही है, क्योंकि अब The Kashmir files में वो सच्चाई देखने को मिल रही है, वो पीड़ा देखने को मिल रही है, वो दर्द देखने को मिल रहा है जिसे विधु विनोद चोपड़ा भूलकर आगे बढ़ने की सलाह दे रहे थे। शायद यही फर्क है विवेक अग्निहोत्री में और विधु विनोद में। विधु विनोद बिजनेसमैन है और विवेक अग्निहोत्री वो स्टोरी टेलर है जिन्होंने नाइंटीज़ की उस घटना को सबके सामने इतनी सच्चाई के साथ पेश कर दिया। अब आते हैं इसके दूसरे पार्ट पर कि क्या फिल्म बना लेना या फिर उसे रिलीज कर लेना काफी था, क्योंकि ये एक ऐसा सेंसिटिव सब्जेक्ट था कि फिल्म इंडस्ट्री की एक बड़ी लॉबी इस फिल्म को नीचा दिखाने में लग जाते हैं और लगे भी। अभी हमने विधु विनोद चोपड़ा की बात की, अब उनकी पत्नी अनुपमा चोपड़ा की बात करेंगे। सब उन्हें क्रिटिक कहते हैं तो ऑफ कोर्स वो नॉलेजेबल होंगी। हालांकि शोले फिल्म पर एक किताब लिखना और एक बड़े प्रोड्यूसर की बीवी बनना ही काफी होता है आपको सेल्फ क्रिटिक बनने के लिए। अब ट्विंकल खन्ना भी तो खुद को राइटर कहती है, खुद उन्होंने भी किताबें लिख डाली। अगर अक्षय कुमार की पत्नी नहीं होती तो घंटा उनकी किताब पर कोई बात करता। तो वही है, कभी-कभी सरनेम बदलने से भी किस्मत बदल जाती है। अनुपमा चोपड़ा चाटुकारिता करते हुए बड़े बैनर्स की घटिया से घटिया फिल्म को प्रमोट करती जा रही हैं, लेकिन The Kashmir files के नाम पर वो चुप्पी साध के बैठ गई। इधर उधर बहुत सी गालियां खाने के बाद मजबूरीवश उनकी फिल्म कंपेनियन को जब इसका रिव्यू करना पड़ा तो वो भी उन्होंने खुद से ना करके किसी चंपू से करवाया। इस चंपू के दो लाइन के रिव्यू में फिल्म की ना केवल बुराई की गई बल्कि ये बहुत ऑर्डिनरी फिल्म बताई गई। अनुपमा जी, अगर ये रिव्यू आपने लिख के दिया है तो मुझे ऐसी ही उम्मीद थी, और अगर इस चंपू ने खुद लिखा तो अपने ऑफिस का स्टाफ चेंज कीजिए, वरना ये आपके ऑफिस में ताला लगवा के रहेंगे। आगे बढ़ते हैं। फिल्म 500 स्क्रीन के साथ रिलीज होती है। कितना? 500। अभी हाल ही में मेरे द्वारा किए गए एक इंटरव्यू के दौरान एक बहुत बड़े कलाकार ने कहा था कि कुत्ते बिल्ली पर बनी फिल्म को 6000 स्क्रीन मिल जाए तो वो फिल्म भी पहले दिन 20 करोड़ का बिजनेस कर लेगी। यानी उन सो कॉल्ड स्टार्स की जो कमाइयों का आंकड़ा आपको बताया जाता है वो दरअसल हजारों स्क्रीन पर फिल्म रिलीज होने के कारण मिलता है। यहां कितने स्क्रीन मिलते हैं? 500। अगेन पूछता हूं कितने?
जी हां, 500 स्क्रीन्स। अब फ्राइडे को होता क्या है, जिस दिन ये फिल्म रिलीज होती है, मैं यहां सभी सो कॉल्ड फिल्म क्रिटिक्स की पोल खोलता हूं। नॉर्मली जब कोई फिल्म रिलीज होती है तो पहले शो के खत्म होने के 15 मिनट के अंदर रिव्यूज आ जाते हैं। फर्स्ट कम फर्स्ट की होड़ लगती है कि पहले किसका रिव्यू आए। लेकिन इस फ्राइडे क्या हुआ, राधे श्याम के रिव्यू आए, The Kashmir files के गिनती के एक या दो रिव्यूज ही देखने को मिले। क्यों? क्योंकि उनकी नजर में राधे श्याम के सामने The Kashmir files चींटी समान फिल्म थी और यूट्यूब के फिल्म क्रिटिक्स उसी फिल्म के पीछे भागते हैं जिसका बड़ा नाम हो, बड़ा बजट हो। ये भी खुद को कपिल शर्मा शो से कम थोड़े समझते हैं। तो फ्राइडे को किसी ने रिव्यू नहीं किया, लेकिन सैटरडे को पासा पलट गया। राधे श्याम के फीके प्रदर्शन पर The Kashmir files भारी पड़ गई और इस दिन थिएटर्स के शो में भी अचानक बदलाव हो गया। जिस थिएटर में पहले दिन The Kashmir files के दो शो थे और राधे श्याम के चार, वहां अगले दिन उल्टा हो गया। Maximum shows the Kashmir files के चलने लगे, क्योंकि पहले दिन जिन लोगों ने फिल्म देखी उन्होंने इस पर इतनी चर्चा की कि अगले दिन फिल्म को जबरदस्त सपोर्ट मिला। अब इस फिल्म की सफलता को देखते हुए हमारे यहां के सेल्फ फिल्म क्रिटिक्स ने भी रिव्यू देने शुरू कर दी, क्योंकि फिल्म हो चुकी थी पॉपुलर और आड़े टेढ़े थंबनेल्स के साथ फिल्म की तारीफों के पुल बांधने शुरू हो गए। कहने का मतलब है यहां सेल्समैन भी तभी एक्टिव हुआ जब प्रोडक्ट को पब्लिक ने पहले ही एक्सेप्ट कर लिया, जबकि सेल्समैन का काम होता है पब्लिक को प्रोडक्ट के बारे में बताना, बट यहां तो उन्हें पका पकाया सब कुछ मिल गया। फिल्म को फॉरेन के देशों में स्क्रीनिंग की गई, क्योंकि यह कहानी ही ऐसी थी जो दूर तलक जानी चाहिए थी, तो इसकी स्क्रीनिंग पूरी दुनिया में की गई और जो रिस्पॉन्स वहां से मिला उसने फिल्म को एक नया आयाम दे दिया। लोगों के बीच फिल्म को लेकर एक्साइटमेंट बढ़ने लगी, क्योंकि आज तक कभी ऐसा नहीं हुआ कि किसी फिल्म से कोई इतना प्रभावित हो गया हो कि वो डायरेक्टर के पैरों में ही गिर जाए।
अरे पागल हो।
This is no, just out of my heart. It's for you.
कविता क्या कर रही हो? Please
Actually,
give me a hug.
actually, nobody has ever tried to do this ever. What you did, you did just it, it's just an impossible task for everyone. Whatever you did for us, nobody even dared to speak about it. And you, you, you just have shown it exactly word to word what all has
And you have that courage.
मैंने कुछ नहीं किया है, सरस्वती का आशीर्वाद था, मैं सिर्फ मीडियम बन गया।
happened. लेकिन आपने, आपने you dared to do it, sir. You dared to do it, and it's a big thing.
You dare to do it.
It's not small thing. It's a big thing. My Nanaji died like this only. I mean, the way it's shown, he died like this. And my mother, she was like, this is my last wish. I want to go home, but he was not able to go home.
आम जनता किसी फिल्म से इतना प्रभावित नहीं हुई कि फिल्म खत्म होने के बाद थिएटर में बैठे सारे लोग रो पड़े हों। ऐसा कभी नहीं हुआ कि फिल्म खत्म होने के बाद भारत माता की जय के नारे लगे हों। यह फिल्म नहीं, एक सुनामी है जो आने वाले काफी सालों तक सबको झंझोड़ती रहेगी। यह फिल्म केवल अपने सब्जेक्ट के लिए याद नहीं की जाएगी, बल्कि इस तरह के सेंसिटिव सब्जेक्ट को इतने तथ्यों के साथ, प्रमाणों के साथ दिखाने के लिए भी जानी जाएगी कि आने वाले काफी समय तक कोई इन घटनाओं की सच्चाई पर उंगली ना उठा सके।
2018 से इस फिल्म का रिसर्च का काम शुरू हो गया था, राइटिंग वर्क जोरों पर था और उस वक्त तक 370 नहीं हटा था, लेकिन फिर 6 अगस्त 2019 को 370 हटाया गया और ऑफ कोर्स कहानी में फिर कुछ बदलाव लाए गए होंगे और फाइनली 2022 में फिल्म रिलीज होती है। इस बीच एक और दिलचस्प घटना घटी थी। दरअसल फिल्म में जो हम पुनीत इस्सर वाला किरदार देखते हैं वो किरदार पहले योगराज निभाने वाले थे, योगराज यानी युवराज सिंह के पिता। लेकिन इसी बीच उनका एक बयान आया जहां उन्होंने कहा था कि हिंदू औरतें टके-टके में बिकती थी, जिसके कारण उनकी काफी फजीहत हुई। लेकिन अब आप The Kashmir files जैसी उस फिल्म में काम करने वाले हो जिसमें राष्ट्रवादियों का एक ग्रुप काम कर रहा है और जहां हिंदू महिलाओं के दर्द को दिखाने की कोशिश की जा रही थी, उनके साथ हुई उन घटनाओं को दिखाने की कोशिश की जा रही थी जिसे केवल पर्दे पर देखकर रूह कांप रही थी। उन हिंदू महिलाओं के लिए योगराज ने ऐसे शब्दों का प्रयोग किया तो बिना देरी किए विवेक अग्निहोत्री एंड टीम ने उन्हें लात मारकर बाहर का रास्ता दिखा दिया और एंट्री हुई पुनीत इस्सर की। तो कहने का मतलब है न केवल यह फिल्म सच्ची है बल्कि इससे जुड़े लोग भी फिल्म में किसी प्रकार की नेगेटिविटी को नहीं देखना चाहते थे और जब देखा कि शरीर का एक अंग यानी योगराज सिंह गल चुका है तो उन्होंने उस गले हुए अंग को शरीर से काटने में देरी नहीं की। इसके बाद जो सबसे अहम चीज सामने आ रही है इस फिल्म की आईएमडीबी रेटिंग। आज फिल्म को रिलीज हुए 3 दिन हो गए हैं। मैं इस पर पहले भी वीडियो बना सकता था कि The Kashmir files की आईएमडीबी रेटिंग 10 आउट ऑफ 10 है, लेकिन मुझे यह पता है कि फिल्म रिलीज होते ही फिल्म के खुद के चमचे रेटिंग्स देते हैं, जिसका नतीजा यह होता है कि राधे जैसी फिल्म को भी शुरुआती दिन 8 या 9 की रेटिंग मिल जाती है और उस रेटिंग में कुल वोटिंग जो रहती है वो एक डेढ़ हजार ही रहती है। लेकिन अब तीसरे दिन भी The Kashmir files की रेटिंग 10 आउट ऑफ 10 बनी हुई है और ये करीब पैंसठ हजार लोगों की वोटिंग के आधार पर है, जो अपने आप में एक कीर्तिमान है। हाईएस्ट आईएमडीबी रेटिंग वाली फिल्म है द शशांक रिडेम्पशन, जिसे 9.3 की रेटिंग प्राप्त है, कुल 2.6 मिलियन वोटिंग के आधार पर। यह 1996 की फिल्म है। अब The Kashmir files की रेटिंग 10 आउट ऑफ 10 है, वो भी 2 दिन में और पैंसठ हजार वोटिंग के आधार पर। तो मुझे लगता है ये अपने आप में एक रिकॉर्ड बनने वाला है। 3 दिन तक भी 10 में से 10 की रेटिंग पर कायम रहना एक बड़ा अचीवमेंट है। बाद में हो सकता है ये आंकड़ा कुछ नीचे ऊपर हो जाए, लेकिन फिलहाल आईएमडीबी के आधार पर यह वर्ल्ड की बेस्ट फिल्म बनी हुई है और इस एहसास को एटलीस्ट अभी तो हमें महसूस करना ही चाहिए। जेनोसाइड पर पहले कई फिल्में बन चुकी हैं, लेकिन कुछ फिल्में लोगों के दिल से जुड़ी होती है, जिन्हें लोग फिल्मों से ज्यादा मानते हैं, यानी टेक्निकली भी वो फिल्म की गलतियां भूलने को तैयार हैं अगर उनके दिल की पीड़ा को सामने ला दिया जाए। और सच तो यह भी है, एक फिल्म तभी आपके दिल पर चोट कर सकती है जब वो टेक्निकली भी उतनी ही स्ट्रांग हो जितनी स्ट्रांग आपकी वो कहानी है, तभी लोग उस फिल्म से खुद को रिलेट करेंगे। फिलहाल तो आप इंजॉय कीजिए कि दुनिया की बेस्ट फिल्म आपके देश में बनी है और उससे भी ज्यादा गर्व कीजिए कि ये उस मुद्दे पर बनी है जिस कहानी को दुनिया के सामने लाया ही जाना चाहिए था। जय हिंद, वंदे मातरम।